हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शालू पाठशाला में। आज मैं आपके लिए 2016 का NVS का टीजीटी साइंस का क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर लेके आई हूँ। ये क्वेश्चन पेपर कम्प्लीटली सोल्व है, आपके रिवीजन के लिए मैंने पूरे क्वेश्चन पेपर को कवर किया है एक वीडियो में, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन को आराम से देखना, इसी टाइप के क्वेश्चन हैं जो आपके पूछे जाएंगे। तो याद रखना कि आपको कोई भी नया टॉपिक नहीं उठाना है इस टाइम पे, सिर्फ आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर हैं, जितने भी क्वेश्चंस हैं उनकी रिवीजन करनी है, ठीक है। कोई भी कोई नया क्वेश्चन या टॉपिक मत उठाना, सिर्फ वही करना जो आपने आज तक किया है। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। The correct order of negative electron gain enthalpy of halogen. तो जो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी है हेलोजन्स की, उसका ऑर्डर बताना है और उसका ऑर्डर क्या रहेगा, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ठीक है। तो ऑप्शन डी करेक्ट है क्वेश्चन नंबर वन का। नेक्स्ट है, which of the following statement is not valid for Heisenberg uncertainty principle. Heisenberg uncertainty uncertainty principle का जो स्टेटमेंट है वो कौन सा करेक्ट नहीं है। तो स्टेटमेंट लास्ट देखिए, when certainty in a position increases the uncertainty in a velocity decreases, ठीक है। इन्होंने बोला है अनसर्टेनिटी पोजीशन अगर इंक्रीज होगा तो अनसर्टेनिटी जो वेलोसिटी वो डिक्रीज होगा, ये बात गलत है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 123। क्वेश्चन नंबर 123 है, which of the following which would be the IUPAC name and symbol of for the element with atomic number 117। 117 का हमें नेम आईयूपीएसी नेम बताना है, तो उसका नेम है अननसेप्टिम, ठीक है। तो option C is correct. Next है, which is the correct order of non metallic character among the elements. इसमें से नॉन मेटेलिक कैरेक्टर का हमें एक तरीके से ऑर्डर बताना है, ठीक है। तो ऑर्डर है fluorine, nitrogen, carbon, boron, silicon, ठीक है। तो option B is correct. Next question देखते हैं, question number 125, consider the following characteristics about the electronegativity of element. हमें इसमें से स्टेटमेंट करेक्ट बतानी है, ठीक है। और जो स्टेटमेंट आपको दिखाई देगी करेक्ट, वो सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट दिखाई देगी और सभी की सभी स्टेटमेंट हैं वो इस कैरेक्टरिस्टिक्स को पूरा नहीं करती होंगी, ठीक है। तो option two is correct only, ठीक है। तो A option is correct. Okay, question number 126 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 है, consider the following fact of ionic product of water. हमें आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर का जो इसमें से एक करेक्ट ऑप्शन बताना है, ठीक है। और ऑप्शन जो करेक्ट रहेगा वो ऑप्शन करेक्ट रहेगा option number D, second third and fourth. Second and third and fourth में देखिए, सेकंड में है P K W is equals to P K A plus P K B, P K A W is equals to P H plus P O H और P H is equals to half of P K W P K A minus P K B for salt of the weak acid and weak base, ठीक है। तो option D is correct. Next question देखिए, question number 127, what is the pH of ammonium acetate solution if pKa of acetic acid and pKb of ammonium hydroxide are 4.76 and 4.75 respectively? ठीक है, तो हमें पीएच बताना है और इसका पीएच रहेगा 7.005। अगर आपको इन सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखना है तो आप प्रीवियस वीडियोस में जाइए, वहाँ पर आपको हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा और मैं आपको आई बटन में भी मेंशन कर दूंगी और साथ-साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस का लिंक दे दूंगी, तो आप हर क्वेश्चन की सॉल्यूशन वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 128, क्वेश्चन वन ट्वेंटी का एट का जो आंसर रहेगा वो रहेगा it is an oxidation process, ठीक है। It can be prevented by adding B H A, it degree is not measure as R M value, ठीक है। तो option C is correct, option C is correct. Next, which of the following, which one chemical substance is used in photochromatic eye glasses for dark colourations in sunlight? और ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है NVS kvs में भी और काफ़ी एग्जाम्स में, ठीक है। तो इसका ऑप्शन डी रहेगा करेक्ट, ठीक है। तो option D is correct. Next देखिए, which of the following pair is correctly match. आपको करेक्टली मैच है जो पेयर है वो पता करने हैं। तो फर्स्ट का क्या रहेगा, पायरोलस, पायरोलाइज्ड, ठीक है। सेकंड आयरन का क्या रहेगा, फुल गोल। तो आपको इसका जो ऑप्शन ठीक मिलेगा वो मिलेगा option C is correct. Okay, next question की ओर चलते हैं। What are the carbon carbon bond and angle in a chair boat conformational isomer of cyclohexane respectively? आपको इसका एंगल हमेशा याद रखना है, ये टू द पॉइंट क्वेश्चन है, तो एंगल रहेगा 109.5 डिग्री दोनों में, ठीक है। नेक्स्ट है, which of the following has the lowest P K A value. किसकी पी के वैल्यू सबसे कम है? तो 222 ट्राइफ्लोरो इथेनॉल की जो P H, P K A value है वो बहुत कम है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इज करेक्ट। मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर जाके देखिए और आपको हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन आराम से मिल जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट है which of the following is incorrect about the layer of aluminium oxide. ठीक है, तो इसमें क्या होता है, it prevent reaction with concentrated H N O three, ये प्रिवेंट नहीं करता, ये रिएक्ट करता है। ठीक है, तो option B is correct. Next which of the following metal exhibit the highest oxidation state, सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी है इसमें से, और वो मेटल है manganese, M N. Okay, question number next की तरफ चलते हैं, 135, which what is the I U P S C name of the following compound. I U P S C name बताना है और इसका जो I U P S C name होगा, देखो कार्बोक्सिलिक एसिड 3 है ना, तो तीन one two three tri carboxylic acid तथा हो गया और 3 कार्बन तो प्रोपेन, तो option D is correct. Next है 136, reagent required for the conversion are respectively. हमें कन्वर्जन के लिए कुछ चाहिए और इसमें वो रिएजेंट कौन कौन से होंगे, तो इसके लिए ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, C R O three O H H two O two. ठीक है, ये सारे के सारे रिएजेंट रिक्वायर होंगे इस रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए। नेक्स्ट है which of the following pair are correctly matched, कौन सा पेयर है वो करेक्टली मैच है, तो जो ऑप्शन 1 है उसका जो आंसर रहेगा वो सी रहेगा। ठीक है, लुकास का सी, और ऑप्शन 2 का ए करेक्ट रहेगा, ओके, और ऑप्शन 3 का डी और ऑप्शन 4 का बी। ठीक है, तो option B is correct. Next question देख लेते हैं, choose the correct order of degree strength of the intermolecular force among the following polymer. देखिए मेरे को ये क्वेश्चन शायद थोड़ा सा गलत लग रहा है, इसमें श्योर नहीं है क्वेश्चन में, क्योंकि इसमें जो एक, अ, इनका जो पैटर्न है वो थोड़ा चेंज हो रखा है। ठीक है, तो इसका आप एक बार चेक कर लेना क्वेश्चन का, मेरे हिसाब से थोड़ा सा ये क्वेश्चन गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 139, एसर्शन और रीज़न दे रखा है, देखते हैं। Indicate your answer for all alternative given below. ठीक है, इसमें बोल रखा है soap does not work in hard water, ठीक है, नहीं करता। Soap does not form micelles below the critical micelles concentration. देखो इनका जो एसर्शन है और रीज़न है वो दोनों के दोनों ट्रू हैं और एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल ठीक है। ओके, तो option B is correct. Next है, अगर जिप्सम में आप, what is the purpose of adding gypsum Portland cement, क्या पर्पस है, क्योंकि हमें वो जो प्रोसेस है सेटिंग डाउन की उसको स्लो करना है, तो option B is correct. Next है which of the following displacement time graph correctly represent the motion of the body thrown vertically up and fall back to the point of projection. ठीक है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो बी, जो इसका टाइम डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है वो बिल्कुल ठीक है।
डी ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट है one radiant is about, one radiant का जो आ, किसके इक्वल है वो 57 डिग्री के इक्वल है। नेक्स्ट है waterfall at regular interval of from a leaking water tap 20 meter above the ground. The third drop is leaving the tap at the in intense the first drop touch the ground. The height of the second drop above the ground at the instant. इसमें आपका सॉल्यूशन मैंने जो डिस्क्रिप्शन में वीडियो दूंगी आपको उसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी डी है इसका करेक्ट रहेगा 15 मीटर। नेक्स्ट है three point A B C are vertically line such that A is equals to B C. A ball is dropped from the top most point a fall freely so to pass through a B and C the ratio of the time of descent through A B and B C. तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, ठीक है। ओके, आपको इन क्वेश्चन जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है या कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिर्फ आपको उन्हीं को प्रैक्टिस करना है, आपको कोई भी नया टॉपिक नहीं लेके आना है इस टाइम पे, ठीक है। आप उनको ही मल्टीपल रिवीजन करते रहना टॉपिक्स को, और जो आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है या फिर आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। नेक्स्ट है a tiny object is act upon by a force of constant magnitude which is always perpendicular to the velocity of the object. The motion of the object, the mobile motion of the object take place in a plane. Select the following correct statement about the motion of the object. ठीक है, तो the velocity is constant, ये बात गलत है, ठीक है। और नेक्स्ट है the acceleration is constant, ये बात भी गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन बी है वो करेक्ट होगा, सेकंड और थर्ड ऑप्शन है वो ठीक है, और दोनों किस में आते हैं, वो आते हैं बी ऑप्शन में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 146, match the following करना है। फोर्स का क्या है यहाँ पर, जूल पर मीटर, ठीक है, तो option B is correct. Next देख लेते हैं 147, 147 में आपको रेशो बताना है, ठीक है, मोमेंटम के बीच और काइनेटिक एनर्जी के बीच में रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन है वो सी करेक्ट रहेगा, ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है 148, 148 में जब आप V square is equals to U square plus two H formula लगाएंगे तो आपको सॉल्यूशन में जो रेशो आएगा वो आएगा B is B ratio sorry twenty five ratio one, ठीक है, तो B option is correct. Next देखिए, नेक्स्ट है three blocks of masses ten K G, six K G and four K G, ये सभी को एक लाइन में लाई किया है, तो आपको बाद में फोर्स बतानी है, ठीक है। और इसके लिए आपको पता है एफ इज इक्वल्स टू क्या होता है, एम ए।
ठीक है, और tension is equals to M A, ठीक है। तो आपको इन फॉर्मूलों के यूज़ करके, इन फॉर्मूलों को यूज़ करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। इसका आंसर आएगा 8 newton. Okay, next, an old man does hundred thousand joule of work in 50 second and a young boy 2000 joule work in 80 second. ठीक है, आप दोनों का इनको इनका रेशो बताना है। आप याद रखना इस क्वेश्चन में रेशो कैसे पूछा गया है। ठीक है, power delivered by the old man और यंग मैन, ओल्ड मैन और यंग मैन। ठीक है, तो पहले ओल्ड मैन का बताना है। ठीक है, तो ओल्ड मैन का रहेगा फोर रेशो फाइव। ठीक है, option C is correct. Next है, एक aeroplane is a flying horizontally at the vertical height of 500 meter with a velocity of 20 meter per second over a flood affected area. Food packet are to be dropped for the people standing at the particular place on the ground. At what horizontal distance from the place should the pa-, food packet be released from aeroplane so as to reach the needy peoples? ठीक है, तो इसके लिए आपको प्रोजेक्टाइल मोशन वाला जो क्वेश्चन जो 11th क्लास में आता है उस हिसाब से उस पैटर्न से सॉल्व करना है। ठीक है, और S is equals to U T plus half A T square आप फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो आपका ऑप्शन बी है वो करेक्ट आएगा, 400 मीटर। ठीक है, तो option B is correct. Next है gravitational force with which sun attract the earth. तो इसके लिए जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा varies inversely, inversely with the square of distance between them first and is same force with which the earth attract the sun. तो option D is correct. Okay, आपको इन क्वेश्चन का सॉल्यूशन लेना तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को देखिए और जहाँ जाके उन क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व, उनका अच्छे से सॉल्यूशन देख सकते हैं। नेक्स्ट है if universal gravitation constant G, G mention है, आर मेंशन है, ठीक है, एसिलरेशन जी मेंशन है, ठीक है, the mass of the earth in a kilogram must be कितना होगा, सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर। आपको ये G is equals to capital G into M upon R square का फॉर्मूला पुट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है इक्वल, नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन है, equal mass of the three liquid A B C of density rho A rho B rho C respectively are kept in a three identical cylindrical vessels. The pressure exerted by the liquid at the base will be, ठीक है, तो प्रेशर क्या होगा, इक्वल रहेगा तीनों में। ठीक है, तो 154 का सी ऑप्शन है वो करेक्ट है। A beaker containing a liquid is placed the pan of platform balance. When an iron sphere suspended from a spring balance is immersed in the liquid contain in the beaker without touching the wall of the beaker, then the amount of increase of weight of the beaker shows shown by the platform balance is equal to. ठीक है, तो आपका इस, आपका इसका जो ऑप्शन रहेगा वो करेक्ट रहेगा C and D, C and D. The weight of the displaced liquid C and decrease in the weight shown by the spring balance. ठीक है, तो option C is correct. Next है, for simple harmonic motion the magnitude of the acceleration is the greatest when displacement is maximum. तो option B is correct. A wave is describe by y x t is equals to 0.2 sine three x plus twelve t. जब इसका सॉल्यूशन करेंगे तो इसका आंसर आएगा option B is correct, two pi upon three metre. ठीक है, नेक्स्ट है rays from the sun converge at the point 20 centimetre in front of a concave mirror to obtain an image. The magnification is plus 2. The object should be placed in a front of mirror at distance of 30 centimeter. ठीक है, तो option D is correct. Okay, मैं सॉल्यूशन इसलिए नहीं करवा रही यहाँ पे क्योंकि बहुत बड़ा पेपर है, आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अगर आपको सॉल्यूशन देखना है तो प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखना। नेक्स्ट है 159. In given diagram, if the both lenses L1 and L2 of 10 centimeter focal length final image AB formed by the lens L2 will be, क्या होगा, virtual and magnified 1/2 times. ठीक है, तो option D is correct. Next है refraction index of the following transparent material medium with respect to the air. ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताना है तो इसका जो ऑप्शन रहेगा वो करेक्ट रहेगा, A option is correct. Okay, next question देखते हैं 161. 161 है a ray of light incident on angle theta on the face of AB of a prism, refractive index is 5.5, 1.5 emerges normally from its face AC. If the angle of prism is 5, the angle of incident theta should be nearly 7.5. ठीक है, तो option B is correct. 4 charge है, plus two, plus two, minus two, minus two. ठीक है, सभी को कॉर्नर में प्लेस किया गया है और स्क्वायर की साइज 10 सेंटीमीटर की है, तो resultant electric field at centre O पे बताना है। ठीक है, तो इसका जो रहेगा वो ऑप्शन क्या रहे, sorry, the resultant electric field at centre of the square is directed toward, किसके डायरेक्टेड टुवर्ड होगा, ओ एन के टुवर्ड, किसके टुवर्ड होगा, ओ एन के टुवर्ड। ठीक है, नेक्स्ट है 2 4 capacitor are connected in a series and potential difference is applied to a combination. The 4 mu cap capacitor has half of the potential difference of the 2 capacitor. ठीक है, तो option B is correct. Next, the power line entered a big hall after passing through 5 fuses.
And 5 ampere fuse. In this hall LED bulb rated at 10 watt 22 220 volt are to be used. If supply is 220 volt, the maximum number of bulb that can be used simultaneously in the hall would be, तो वो होंगे 110 की। ठीक, कितने के होंगे? 110 की। तो option D is correct. Next, the filament of an electric bulb drawn current is 0.05 ampere from 200 volt source. The power of the bulb, the number and the number of electron passing through a cross section of the filament in 5 minute respectively. तो आंसर क्या करेक्ट रहेगा इसमें? पावर इज इक्वल्स टू, ठीक है, तो हमें पावर नहीं तो 10, तो option A is correct, 10 volt और नाइन टू टेन की पावर 19। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 166 में मैचिंग करना है। ठीक है, तो इसका मैचिंग का आंसर देखिए क्या रहेगा, बी का थर्ड, सॉरी ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ और डी का सेकंड। ठीक है, तो क्या है, to find the amount of heat produce in a resistor on passing current through it. तो बी में क्या है, जूल्स लॉ, इसके बारे में ये जूल्स लॉ के बारे में। कोई भी अगर आपको दो भी पता होगा तो भी आप इस क्वेश्चन को आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है consider the correct, consider the statement. जो करेक्ट स्टेटमेंट है उसे हमें कंसिडर करना है। ठीक है, तो करेक्ट स्टेटमेंट है इसमें hydro wind energy plant can not be consider as non polluting source of energy. ठीक है, सन may be consider as a inex inexhaustible source of energy. तो option C is correct. Okay, next है a pure conductor is connected to an AC source, the current in it is the lag the voltage by 1/4। कितना है? 1/4 ऑफ द साइकिल। तो option A is correct. Next question देखते हैं 169, a unicellular eukaryote has cell wall embedded with silica. The cells wall have two overlapping shells and the organism is photosynthetic. To which group is most likely to be? तो ऑप्शन डी इज करेक्ट. किससे बिलोंग करता है? ऑप्शन डी से, डायनोफ्लैजिलेट्स। नेक्स्ट है phloem parenchyma is generally absent in wheat. After protein synthesis by ribosome, the newly synthesized protein are as assisted in the fold assisted in their folding and transport by the special protein. जो प्रोटीन है उसको फोल्डिंग के लिए कौन हेल्प करता है? वो होता है चैपरोन्स। कौन होते हैं? चैपरोन्स। ठीक है, तो option D is correct. Okay, चैपरोन्स के बाद देखते हैं next question, which of these is not a sexual transmitted disease. कौन सा इसमें से सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं है? एंथ्रेक्स। ठीक है, कौन सा नहीं है? Anthrax. Option B is correct. Which of the following element has sedimentary type of bio biogi biogeochemical cycle? तो उसके लिए कौन है? फॉस्फोरस। ठीक है, तो option B is correct. Assertion reason का नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। The extent of water pollution is caused by the organic matter is indicated by BOD. ठीक है, तो जो एसर्शन है वो ट्रू है। Amount of dissolved oxygen in water get reduced due to the respiration by aquatic plant and animal. और ये इसका जो रीज़न जो दिया गया है वो बिल्कुल गलत है, तो option C is correct. Next है the disease caused by Wuchereria. Wuchereria जो कोज करता है वो है करता है फ्लेरेसिस। क्या कोज करता है? फ्लेरेसिस। तो option D is correct. Next देखते हैं 176, a microbe which is free living in soil but form a nitrogen fixing nodule in the root of non-leguminous plant like Annelus as the symbiotic is Frankia. कौन है? फ्रैंकिया। फ्री लिविंग है सॉइल में, पर क्या बनाता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन नोड्यूल्स बनाता है नॉन लेग्यूमिनस प्लांट के साथ। ठीक है, तो option D is correct. Next, the type of cancer which is characterized by increase the WBC count. जब डब्ल्यूबीसी का काउंट बढ़ जाता है तो उसे कैंसर को क्या बोलते हैं? ल्यूकेमिया। क्या बोलते हैं? Leukaemia. Which of the following cell, next question है, which of the following cell organelles function as a center around which yolk is deposited during vitellogenesis? Vitellogenesis. ठीक है, तो option A is correct, Golgi apparatus. तो option A is correct, Golgi apparatus. ठीक है, मैं बार बार आपको एक बात बोलती हूँ, कोई भी नया टॉपिक इस टाइम पे ना पढ़े, सिर्फ प्रीवियस ईयर और आपके पास जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कोई टेस्ट सीरीज है तो उसको ही कंप्लीट करें। ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 179, excretory organ in Saccoglossus is proboscis gland. कौन सी है? प्रोबेसिस ग्लैंड। तो option A is correct. Next है, which of the following pair of the factor would not lead to speciation? Linkage and mitosis. Linkage और माइटोसिस है वो कभी कोई भी स्पीशिएशन को प्रमोट नहीं करता। स्पीशिएशन होता है न्यू स्पीशीज का बनना। ठीक है, तो option D is correct, option D is correct. ठीक है, नेक्स्ट आता है question number 181, Mendel's presented his paper at Bern Natural Research Society in 1865 the following title, experiment in plant hybridization. ठीक है, तो option C is correct. The natural method of contraception include coitus interruptus, lactation, amenorrhoea, periodic abstinence. तो option C is correct. Next match the following करना है, Homo habilis, Homo erectus and Neanderthal mans. तो होमो हैबिलिस का जो आंसर रहेगा वो रहेगा सिक्स फिफ्टी से eighty sorry eight hundred C C, ठीक है, और इसी से आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन जो बी है उसका जो आंसर है वो क्या है, नाइन हंड्रेड सी सी, ठीक है, होमो, होमो इरेक्टस का। नेक्स्ट वन एटी फोर, वही एसेशन और रीज़न है। बोला है spermatids are transfer in transformed into spermatozoa by the following by the process called spermiogenesis, ठीक है, असेशन बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है F S H act at the Leydig cells and stimulate the secretion of the some factor to help the spermiogenesis, दोनों बात ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है one eighty five, if the person utilize hundred molecules of ATP for the contraction of muscles during exercise, the amount of energy released during this process would be three zero five zero kilo joule. तो option C is correct. Next है कौन सा फैक्टर अफेक्ट नहीं करता, फैसिलेट नहीं करता dissociation of oxy haemoglobin in arterial, arterial blood में, तो हाई पार्शियल प्रेशर किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है, तो option B is correct. Next question देखते हैं, question number one eighty seven, select the wrong statement. Wrong statement select करनी है। तो जब भी, भी एब्डोमिनल मसल्स हैं उनका कोई रोल नहीं होता इंस्पायरेशन में, सांस लेने में, ठीक है, तो ऑप्शन सी इज करेक्ट, ठीक है, ओके। नेक्स्ट है one eighty eight, the question below consist of two statement, वही एसेशन और रीजन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़ते हैं, Casparian strips in endodermis of root are submerised, बिल्कुल बात ठीक है। The water move through the symplast in endodermis is, तो रीजन इसका गलत है, तो option C is correct. Next, in a person if blood pressure reduce it activate the hypoosmotic center of A, so it secrete the hormone B. Increase the amount of B will the see the water absorption, DCT and produce D urine. A B C D क्या है, हाइपोथैलेमस, ADH, increase और concentrated, तो option B is correct. Next question देखते हैं, मैच द फॉलोइंग है। तो ए ऑप्शन है उसका जो आंसर है वो है येलो स्पॉट, ठीक है। बी ऑप्शन है एंडोलिम्फ का है इंटरनल ईयर, इरीज का है colour of the colour to eye और कॉन्स का है आइडोप्सिन, ठीक है, ओके, तो option D is correct. Next देखते हैं, हमें स्टेटमेंट गलत बतानी है ऑक्सीजन के रिगार्डिंग, ठीक है। तो जो ऑक्सीजन है वो ब्लोटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, उसके लिए जिब्रेलिक एसिड रिस्पॉन्सिबल होता है, तो ऑप्शन डी इज इनकरेक्ट, ठीक है। तो ऑप्शन डी उसके हिसाब से, क्वेश्चन के हिसाब से इनकरेक्ट है, वैसे हमारे लिए D is correct. High concentration of DDT, जब हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डीडीटी बढ़ जाता है तो वो मैग्निफिकेशन, बायो मैग्निफिकेशन के प्रोसेस को प्रमोट करता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो कैम जो केमिकल का जो इफेक्ट है वो इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है, ठीक है। और इंक्रीज़ होता तो कोई ना कोई इफेक्ट ज़रूर आएगा। और इस पर बर्ड्स का इफेक्ट क्या क्या देखा गया है कि जब वो इंक्यूबेशन करते हैं तो उनके एग्स की जो शेल्स है वो ब्रेक हो जाती हैं और उनके अंडे टूट जाते हैं, ठीक है। तो premature breaking of egg shell, तो option C is correct. Next, the gases produce by anaerobic sludge digester during sewage treatment are, ठीक है, तो इसके लिए कौन सी है, मीथेन, हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड, तो option D is correct. Next wrong statement बतानी है हमें, <clears throat> ठीक है। देखो सॉलिड टू सीधा गैस वाला जो फिनोमेना होता है वो सब्लिमेशन रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है Bose Einstein condensed is state of matter formed by cooling of a gas extremely high density to super low temperature, तो ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, हमें गलत स्टेटमेंट ही बतानी थी, तो option C is correct. Next है which of which what is the energy required for process H E plus gives H E two plus plus one electron, ठीक है। इनका सॉल्यूशन प्रीवियस वीडियोस में है, आप इनका सॉल्यूशन जाके देख सकते हैं, तो इसका ऑप्शन सी है वो करेक्ट है, ठीक है। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में ज़रूर दूंगी मैं। नेक्स्ट है 196 में वही है अर्सेशन और रीजन, एसेशन और reason sorry. A delta is formed at the junction of a river and a sea by the precipitation of a clay particle, तो ये बात ठीक है बिल्कुल। The river water and the sea undergo a chemical reaction to form delta, ये बात गलत है, तो option C is correct. Okay, 196 question हमने कवर कर लिए हैं प्रीवियस ईयर 2016 के, ठीक है, NVS TGT SCIENCE के। और आप इन क्वेश्चन को एक बार ज़रूर देख के जाए एग्जाम से पहले, या तो कोई क्वेश्चन रिपीट हो सकता है या फिर ये सेम एज ये ही टॉपिक है वो हॉट टॉपिक हो सकते हैं और यही से क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप एक बार ज़रूर वीडियो को देखिए टाइम निकाल के। ओके, क्वेश्चन नंबर 197 देखते हैं। What is the volume of a solution formed by mixing 50 ml ethyl alcohol in 950 ml water. जब हम 50 एम एल में वो 50 एम एल इथाइल अल्कोहल जब हम 950 में मिक्स करते हैं वाटर में तो थोड़ी सी अमाउंट इंक्रीज हो जाती है, बिल्कुल थोड़ी सी, ठीक है, तो मोर देन 1 लीटर हो जाता है। ओके, तो option B is correct. Next correct match करना है, याद रखना मैचिंग रिपीट हो सकते हैं। क्यों, कैसे? क्योंकि देखो दो तो सेम हो सकते हैं, दो अलग हो सकते हैं, दो रिपीट आ सकते हैं प्रीवियस ईयर से, दो नए आ सकते हैं। तो अगर आपको प्रीवियस ईयर वाले दो याद हैं तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं आराम से ऑप्शंस को और आप एक करेक्ट ऑप्शन पर पहुंच सकते हैं। 198 का देखते हैं, लॉ ऑफ कांस्टेंट, ठीक है, लॉ ऑफ कांस्टेंट का option John Dalton, law of reciprocal proportion Richard, law of indiscriminability of matter Levish Lavoisier, law of multiple proportion multiple proportion Jones Dalton, ठीक है। तो सी का था, सॉरी देखो दोबारा करते हैं एक बार और। फर्स्ट का है लॉ ऑफ कांस्टेंट, उनके लिए है Joseph Proust, law of reciprocal proportion उनके लिए है रिचर्ड, फिर नेक्स्ट है लॉ ऑफ इनडिस्क्रिमिनेबिलिटी ऑफ मैटर उनके लिए है लेविशियर, और नेक्स्ट लास्ट है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन उनके लिए है जोन्स डाल्टन, ठीक है। तो option C is correct, 198 का ऑप्शन सी है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following set of the quantum number is not possible, जो पॉसिबल नहीं है। याद रखना ये वैल्यू कभी भी सेम नहीं होती, जैसे सेम दे रखी थी ये सेम नहीं होती है। तो ऑप्शन ए है वो क्या है, पॉसिबल नहीं है क्वांटम नंबर का सेट, ठीक है। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. याद रखना ये बात सेम नहीं होंगे एक तरीके से, ठीक है। तो option A is correct. Next देखते हैं question number last, what are the number of angular nodes and radial nodes of 4d orbital respectively. तो एंगुलर नोड 2 और रेडियल नोड 1, ठीक है। और ये सॉल्यूशन मैंने आपकी प्रीवियस वीडियोस में करवा रखा है। अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में जाइए NVS TGT SCIENCE के में और वहाँ से आप इनका सॉल्यूशन पा सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बार बार एक ही बात बोलती हूँ, नया टॉपिक नहीं उठाना है आपको, नहीं तो आप लास्ट टाइम में कंफ्यूज हो जाएंगे। आपके पास जो मटेरियल ऑलरेडी आपने काफ़ी महीनों से पढ़ा, आप उसी को रिवाइज़ करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखें, उन जैसे ही क्वेश्चंस आएंगे, कुछ टॉपिक्स उनमें से ही उठा के नए क्वेश्चंस को फ्रेम किया जाएगा। तो आप कोई भी नया टॉपिक ना उठाएं, प्रीवियस ईयर को करें, आपके पास कोई टेस्ट सीरीज़ है उसको करें। अगर आपके पास।
कोई भी क्वेश्चंस है आप उनको प्रिपेयर करें, उनको देखें, ठीक है। नया कुछ भी ना उठाएं, आपके पास जो ऑलरेडी आपने पढ़ रखा है वही पढ़ें, ठीक है। और अगर आप 2016 का, 19 का, 14 के जितने भी क्वेश्चन पेपर है वो आप जाके चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी ड्यूरिंग एग्ज़ाम, क्योंकि एलिमिनेशन मेथड आपको बहुत यूज़ करने को मिलेगा वहाँ पर। अगर आपके दो ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गए तो दो ऑप्शन को आप आराम से कर पाएंगे, वहाँ से एक ऑप्शन को तो आप खुद भी एलिमिनेट कर पाएंगे, ठीक है। और तब तक के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल ShaluPathshala को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ठीक है। और ऑल द वेरी बेस्ट आपके एग्ज़ाम के लिए। आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा होगा, बस आप पॉजिटिव रहिए और कुछ भी नया टॉपिक ना पढ़ें, ठीक है। ये मत सोचिए नहीं होगा, सब अच्छा होगा। आप पॉजिटिव रहेंगे तो आपका एग्ज़ाम भी अच्छा होगा, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट और आप इस क्वेश्चन पेपर को ज़रूर देख के जाना, ठीक है। ओके, ये 2016 का previous year question paper है। तब तक के लिए thank you all and all the very best for your exams.